हेलो दोस्तों, आज एक नया डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखिए, ये इस तरह से लेस में बन के आता है। बहुत आसान और सिंपल सा डिज़ाइन है, लेकिन देखने में बहुत प्यारा लगता है। बहुत प्यारी लुक आती है इसकी बन के। ये इसकी सीधी तरफ़ है, ये रॉन्ग साइड है। इस डिज़ाइन को आप कार्डिगन में, गर्ल्स के स्वेटर में, प्रोजेक्ट में या बेबी प्रोजेक्ट में आप इसे यूज़ कर सकते हो। कार्डिगन में आप बॉर्डर की जगह इसे बना सकते हो। इसे बनाने के लिए आपको एट के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए, प्लस एक स्टिच एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई के लिए फ्रंट में और लास्ट में, तो ये ज़रूर रखिएगा सिलाई के लिए। और उसके बाद एट के मल्टीपल में स्टिचेस डाल लीजिए, कास्ट ऑन कर लीजिए, डिज़ाइन शुरू करेंगे। ये हमारी फर्स्ट रो है। पहला स्टिच स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करें, पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा। ये हमारा सेट बन गया है एक। इसी को आपने अगेन रिपीट करना है, तो उल्टे से शुरू करेंगे, एक उल्टा, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा अपनी तरफ करके एक सीधा। इसी को आपने अगेन रिपीट करते जाना है और रॉन्ग साइड से सारी सिलाई जो है वो उल्टे में बनेगी, तो इसे बना के कंप्लीट कर ले। रॉन्ग साइड हमने सारी उल्टे में बना के कंप्लीट कर ली है सिलाई, सीधी तरफ आ गए हैं। पहला स्टिच स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, सात सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात सीधे कर लिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा बनाएँगे। अगेन इसी को फिर से दोबारा रिपीट करेंगे, उल्टे से शुरू करेंगे, एक बार फिर से देख लें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, सात सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा। अगेन उल्टे से शुरू करिए और इसे रिपीट करते जाएं और रॉन्ग साइड में आपने सारी सिलाई उल्टे में बनानी है, तो इसे बना ले।
रॉन्ग साइड हमने बना ली है, सारे ही उल्टी में बनाई है, जितने भी स्टिचेस थे सारे उल्टे में बना लिए हैं हमने, सीधी तरफ आ गए हैं। पहला स्टिच स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करें, एक सीधा बनाएं, फिर से धागा अपनी तरफ करके एक सीधा बनाइए। अब जो आपने ये वाला एक सीधा बनाया है, लास्ट वाला जो स्टिच बनाया है, यहाँ पे हमने तीन सीधे बनाए हैं, एक यार्न ओवर, दो सीधा, यार्न ओवर, तीसरा। ये जो तीसरा वाला स्टिच है इसे वापस से इस सिलाई में ले लें, लेफ्ट वाली सिलाई में ले लें, और जो हमारे एट स्टिच हैं ये इन्हें इसके ऊपर से पास कर दें। मतलब आपने नौ स्टिचेस को एक साथ बनाना है, तो वैसे तो बनेंगे नहीं ये, इन्हें हम इस तरह से बनाएंगे। ये स्टिच मैंने लेफ्ट सिलाई में ले लिया और इसे अब एक एक स्टिच को इसके ऊपर से पास करूंगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ स्टिच मैंने इसके ऊपर से पास कर दिए हैं। ये उल्टा स्टिच आ गया है यहाँ पे, तो ये आठ स्टिच मैंने इसके ऊपर से पास कर दिए। वापस से अब इसे राइट साइड में दे रख लीजिए स्टिच को इस तरह से, और धागे को थोड़ा सा खींचिएगा जिससे इसमें ये गैप ये ख़त्म हो जाए। ये देखिए, ये इस तरह से धागे को थोड़ा सा खींचेंगे तो ये गैप इसका हट जाएगा यहाँ से। अगेन आपने फिर से उल्टे से शुरू करना है, एक उल्टा, फिर सीधा, यार्न ओवर, सीधा, यार्न ओवर, और फिर नौ स्टिचेस को एक साथ बनाना है। तो एक बार फिर से देख लें, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करा, दूसरा सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ करा और तीसरा सीधा। अब जो ये तीसरे वाला सीधा है इसे वापस लेफ्ट वाली सिलाई में ले जाएं इस तरह से, और ये जो आठ स्टिचेस हैं इन्हें बनाना नहीं है, इसे इसके ऊपर से पास कर देना है, ये तीसरे वाले स्टिच के ऊपर से। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। और अब लेफ्ट साइड में इसे वापस से राइट साइड में कर दीजिए स्टिच को इस तरह से, और हल्का सा इसे खींच दीजिए इस तरह। जो इसका होल है वो प्रॉपर आ जाएगा शेप में, क्योंकि इतने सारे स्टिचेस हमने आ, पास ओवर करे हैं तो थोड़ा लूज़ हो जाएगा धागा, तो हल्का सा इसे खींच के इस तरह से बराबर कर लें। एक बार फिर से देख लें, धागा अपनी तरफ करिएगा, एक उल्टा, अब तीन सीधे बनाने हैं हमें यार्न ओवर करते हुए, तो एक सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे, दूसरा सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे और तीसरा सीधा। अब जो ये तीसरे वाला स्टिच है, जो तीसरा सीधा बनाया है, इसे लेफ्ट साइड में वापस ले जाएंगे। धागे को इस तरह से पकड़ के रखिएगा, लूज मत करिएगा, नहीं तो स्टिच गिर जाएगा। और आठ स्टिचेस को इसके ऊपर से पास कर देंगे। जहाँ तक हमारा सीधे स्टिच तक है उन्हें सारे स्टिचेस को इसके ऊपर से पास कर दीजिएगा। जब तक कि आपका एक उल्टा स्टिच लास्ट में नहीं बच जाता तब तक आप इसे इसी तरह से सारे स्टिचेस, आठ स्टिचेस आपके होंगे, इन्हें इसके ऊपर से पास कर दीजिए इस तरह से। और फिर जब स्टिच ख़त्म हो जाए तो इसे वापस से राइट सिलाई में लें और हल्का सा इसे खींच दें जिससे ये धागा एडजस्ट हो जाए। और ये मेरा एक लास्ट मैंने ये सिलाई का स्टिच रखा है। आप देखिए यहाँ पे मैंने आ, कोई भी एक्स्ट्रा स्टिच नहीं रखा है, सिर्फ एक सिलाई का स्टिच रखा है यहाँ पे, जो मेरा सिलाई में जाना है वो वाला एक्स्ट्रा स्टिच रखा है। ये मैंने इसलिए रखा है कि जब मैं इसे सिलाई करूँगी, दोनों पल्लों को जोड़ूंगी, इस तरह से सिलाई करूँगी, तो ये स्टिच जो है ये मेरी डिज़ाइन में कवर हो जाएगा। उल्टे के साथ फिर से दोबारा ये फ्लावर वाला स्टिच आ जाएगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पे उल्टे स्टिच नहीं रखे हैं। तो रॉन्ग साइड बना लीजिए, सारी सिलाई उल्टे में बनाइएगा। रॉन्ग साइड हमने बना ली है, सीधी तरफ आ गए हैं। पहला स्टिच स्लिप करें, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करें, यार्न ओवर करना है यहाँ पे हमें, एक स्टिच इंक्रीज करेंगे, तो धागा अपनी तरफ करके तीन सीधे बनाएं, एक, दो, तीन, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और एक सीधा बनाएंगे। ये हमारा एक सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को हमें दोबारा से रिपीट करना है। तो एक उल्टा बनाएंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करें, तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा, अगेन फिर रिपीट करेंगे। तो एक बार फिर से देख लें, एक उल्टा बनाएं, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करके तीन सीधे, एक, दो, तीन, फिर से धागा अपनी तरफ करें, एक सीधा, और लास्ट वाले स्टिच को उल्टा बनाऊंगी। तो इस तरह से करते हुए रिपीट करते हुए रो को कंप्लीट कर लें और रॉन्ग साइड में सारी सिलाई उल्टे में बनेगी। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ आ गए हैं। पहला स्टिच स्लिप करें, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करके एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और पाँच सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा अपनी तरफ़ करें, एक सीधा बनाएँ। अब इसी को आपने अगेन रिपीट करना है। तो फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करके पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। इसी को फिर से रिपीट करना है, एक बार फिर से देख लें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करें, पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। और ये मेरा लास्ट का स्टिच है, इसे मैं उल्टा बनाऊँगी। इसी को दोबारा रिपीट करते जाएँ और रॉन्ग साइड बना लें, सारी सिलाई उल्टे में बनेगी। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। पहला स्टिच स्लिप करें, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करके सात सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, धागा अपनी तरफ़ करें और एक सीधा। इसी को आपने अगेन रिपीट करना है। तो एक उल्टा बनाएँगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, सात सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। एक बार फिर से देख लें, रिपीट शुरू करेंगे, एक उल्टे से धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, सात सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। इसी को रिपीट करते हुए बना लीजिए और रॉन्ग साइड सारी सिलाई उल्टी डलेगी। रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है। अब हमें यहाँ पे फिर से इस तरह से कली बनानी है, नौ स्टिचेस को एक साथ बनाना है। तो यहाँ पे देखिए, पहले मैंने लेफ़्ट बनाया था, फिर राइट, फिर लेफ़्ट साइड। अब मैं फिर से राइट साइड को बनाऊंगी। स्लिप करें पहला स्टिच, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करके ये वाले स्टिच को स्लिप करके लेफ़्ट साइड को ले लीजिए इस तरह से।
और इन्हें स्लिप करते जाइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। आठ स्टिच हमने स्लिप कर दिए। नौवें स्टिच को हम सीधा बनाएँगे। इस तरह से इसे सीधा बना लें, या फिर आप याद रखिए जब आपके यहाँ पे दो सीधे बच जाएं तब तक आपने इसे इसी तरह से आ, स्लिप करते जाना है। जब आपके दो स्टिचेस यहाँ रह जाएंगे तो ये लास्ट वाले स्टिच को आप आ, बना लीजिएगा। और बनाने के बाद धागे को इस तरह रखिए, हाथ में थोड़ा खींच के रखिएगा और ये जितने स्लिप हमने करे हैं स्टिच, आठ स्टिच, इन्हें इसके ऊपर से पास करेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, और ये हमारा सीधे वाला स्टिच जो लास्ट वाला है उसे भी हम इसके ऊपर से, जिसे हमने स्लिप करके लिया था, वो भी इसके ऊपर से पास कर देंगे। इस तरह से हल्का सा धागे को खींच लें, एडजस्ट कर लें धागे को हल्का सा खींच के, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और एक सीधा। अगेन फिर रिपीट करेंगे, वैसे ही उल्टे से शुरू करेंगे, एक उल्टा बनाएं, ये वाले स्टिच को स्लिप करके वापस से इस तरह सिलाई में लें। इसका फेस हमने लेफ्ट साइड को कर दिया है, तो स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब नाइन, जो हमारा नाइन में आएगा स्टिच, उसे हम सीधा बनाएंगे, तो इसे सीधा बना लें और बाकी के जो आठ स्टिच स्लिप करे हैं उन्हें इसके ऊपर से पास कर दें। उल्टे वाले स्टिच को पास मत करिएगा, ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो हमारा उल्टा स्टिच है उसे हमें पास नहीं करना है। तो सात और एक, आठ, आठ स्टिच हमने पास कर दिए हैं। धागे को हल्का सा खींच के एडजस्ट करिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और एक सीधा। इसी तरह से इसे दोबारा से रिपीट करेंगे। एक बार फिर से देख लें, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, इसे स्लिप करके वापस से इस तरह फेस कर लेंगे इसका लेफ्ट साइड को और स्लिप करके इस सिलाई में ले लेंगे, बनाना नहीं है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। जो हमारा नौवां स्टिच है उसे हम सीधा बनाएंगे।
और आठों स्टिचेस को इसके ऊपर से एक एक करके पास कर देंगे। इस तरह से पास करते जाएँगे जब तक कि हमारा लास्ट वाला जो हमने स्लिप करके लिया है स्टिच को लेफ़्ट साइड को फेस करके, वो स्टिच नहीं आ जाता, तब तक हम इसे पास करते रहेंगे। अब यहाँ पे ये देखिए उल्टा स्टिच रह गया है मेरा, ये सारे स्टिच मैंने इसके ऊपर से पास कर दिए हैं। ये नौ स्टिचेस का एक स्टिच बनाया है हमने। धागा अपनी तरफ़ करें, एक सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ़ करें, एक सीधा, और अगेन उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह से इसे सिलाई को कंप्लीट कर लें। रॉन्ग साइड में आपने सारी सिलाई जितनी भी है वो उल्टे में बनानी है तो इसे बना लें। रॉन्ग साइड हमने बना ली है, सीधी तरफ़ आ गए हैं। पहला स्टिच स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ़ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागे को अपनी तरफ़ करें, तीन सीधे बनाएँ, एक, दो, तीन, फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे और एक सीधा। इसी को आपने अगेन रिपीट करना है तो उल्टे से शुरू करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करके तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। अगेन एक बार फिर से देख लीजिए कैसे बनाना है। एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करें, तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। अगेन उल्टे से रिपीट शुरू करेंगे और लास्ट वाले स्टिच को मैं उल्टा बनाऊँगी। आप चाहो तो सीधा भी बना सकते हो, ये सिलाई का स्टिच है। जैसा भी बनाएँगे, उल्टा बनाएँगे तो हमेशा उल्टा बनाइएगा और सीधा बनाओगे तो सीधा ही बनाइएगा। और रॉन्ग साइड बना लीजिए, सारी सिलाई उल्टी बनेगी। रॉन्ग साइड हमने बना ली है और हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया है। ये इसी तरह से बस इतना आ, सिंपल सा और छोटा सा डिज़ाइन है, लेकिन देखिए बहुत प्यारा लगता है बना हुआ। जब ये आ, इस तरह से लाइनें बन के जाती हैं तो बहुत प्यारी लुक आती है। बॉर्डर में ट्राई करके देखिएगा, बहुत प्यारा लगेगा। या फिर बेबी गर्ल्स की फ़्रॉक बनाते हैं हम तो फ़्रॉक के घेरे में बनाइएगा, उसमें भी ये बहुत प्यारा लगेगा। जब भी आपने ये डिज़ाइन डालना है, जब इसे बंद करोगे तब आपने इसे फ़र्स्ट रो में, जैसे हमारे पास अब यहाँ पे देखिए, यहाँ से आप काउंट करोगे तो उल्टे स्टिच के बाद आपके पास यहाँ पे एक सीधे के बाद पाँच हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमारे पास पाँच स्टिच आ गए जब नेट वाले। यहाँ सेंटर में देखिए, ये एक सीधा यहाँ छोड़ दीजिए, एक यहाँ पे। सेंटर में जब आपके पास पाँच होंगे तब इसे बंद करिएगा डिज़ाइन को। सात में या तीन में मत करिएगा, सात में करेंगे तो स्टिच ज़्यादा हो जाएँगे, तीन में करेंगे तो कम हो जाएँगे। जिस तरह से अब ये हैं, रो है, इसमें करेंगे तो ये स्टिचेस बराबर रहेंगे जितने हमने कास्ट ऑन करे थे स्टार्टिंग में, ये उतने में ही आ गया है। तो एक बार फ़र्स्ट रो देख लें, रिपीट कैसे करेंगे। ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। अब हम इसमें फ़र्स्ट रो को रिपीट करेंगे। तो पहला स्टिच स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ़ करके एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करें, पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक सीधा। इसी को अगेन रिपीट करते जाएँगे। ये हमारी रो वन थी जो ये दोबारा से डलनी शुरू हो गई है। इसी को अगेन आपने रिपीट करते जाना है तो आपका डिज़ाइन आगे कंटिन्यू होता जाएगा। डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ मैसेज ज़रूर करिएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें और मेरे पेज को फॉलो करें और मुझे मैसेज करें कैसे लगा ये डिज़ाइन। और प्लीज़ जाते जाते सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.